तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो यह वी एक प्रोजेक्टाइल का प्रोब्लम है और अगर तुम देखोगे क्योंकि यह चेप्टर वाई सीरीज डिजाइन किया हूँ यह आपके लिए नीट के लिए बहुत इंपोर्टेंट है डिस्टेंस वाई एन एक्स और यह वाली डिस्टेंस अपनी कुछ वाई है इधर वाई तो यह वाई और एक्स कहता है किसी भी एट एनी टाइम एट एनी टाइम हो जो वाई की वेल्ड हो है एट टी माइनस फाइफ टी का स्कॉर्ड तो यहां से कहता है वेलोसिटी विट वी तो प्रजेक्टाइल वाज प्रजेक्टेट तो कितनी वेलोसिटी से प्रजेक्ट हुआ था देखो अगर कितनी वेलोसिटी से प्रजेक्ट हुआ था तो चलो माल लेते हैं यहां से यू वेलोसिटी से प्रजेक्ट हुआ होगा तो अगर तुम्हें ux और vertical वाली velocity हो जाएगी यहां से ui तो velocity या प्रोजेक्शन जो u की value आ जाएगी यहां से u की value आ जाएगी वह जाएगी ux का square प्लस ui का square और यह सब कुछ under root यही तो हमें करना है तो initial velocity t is equal to 0 पर यह सब t is equal to 0 पर हमें चाहिए तो सबसे पहले velocity तो निकालने फिर t is equal to 0 पर हम लोग calculation करते रहेंगे तो यहां से जो final velocity आएगी t time बाद y-axis में हो आजाएगी dy over dt इसका एक बाद derivative ले लेते हैं तो यह आजाएगा 8 minus 10 t तो this is the final velocity जो function of time लग बट हमें तो t is equal to 0 पर चाहिए तो initial velocity y 8 meter per second आगे है जो कि हमको जरूरत था है ठीक है अब एक्स में देखो एक्स में देखोगे तो एक्स में कितना है 6 t है तो एक्स वाली velocity को लिख सकते है डी एक्स वाली velocity को लिख सकते है वी एक्स को डी एक्स ओवर डी टी तो डी एक्स ओवर डी टी 6 मतलब यह time t is equal to 0 यह दस सेकेट बाद जो है वो तो यू एक्स वो तो 6 ही आएगा क्योंकि यह टाइम पर डिपेंड़ी नहीं करता है क्या भाई यह तो यह क्या constant it does not depend upon time और certain planet का मतलब है कि अगर gravity लग भी रही होगी तो vertically downward लग रही है चाहिए जी लग रही है चाहिए चाहिए टू जी लग रही है चाहिए तिरी जी लग रही है इससे क्या मतलब हमें verticallyly downward लग रही है तो अब हमें net velocity इनिशियल वेलासिटी चाहिए तो net u is equal to 8 का square और प्लस 6 का square और यह सब कुछ under root मतलब यह जाएगा 64 plus 36 मतलब 100 under root मतलब यह की value आजाएगी 10 meter per second तो इस हिसाब से हम लोग का बच्चों C option सही हो जाता है तो थेंक यू वेबर टेक क्यार अपना बहुत ख्याल रखो